तो बई अगर आप as a developer काम करते हो in 2021 में आपको लैक्टाव सर्च आउड कर रहे हो जिस पर आपने loaded file पर काम करना है कोई heavy software पर काम करना है ये वीडियो specially मैं आपके लिए बना रहा हूँ plus मैं आपको कहना चाहता हूँ अगर आपको आपके लिए नाटी ताउं से लेके दो लाख है आज हमें इस topic की बात करेंगे अगर आपका बज़िए नाटी ताउं से कम है यार मैंने पहले ही उसकी वीडियो किया मेरी चैनल पर आपको देखने को मिल जाएगे उसको चाहँ कर लेना आपके लिए perfect deal हो जाएगी अभी start कर करते है अगर आपका बज़िए नाटी ताउं से लेके वान लक टान थाउंड हो जाता है इस प्राइज चैनफांस हो जाता है इस प्राइज Servan जी धॉसरा ही अगर में बात करों सूश्रों जैपरास जैपर जी फोर्ग लिन की उसंखा आपको masters स्टाली से डिजान मिल जाता है बैक सैड में आपको LED लाइटिंग देखने को मिल जाती है जो कि आप कुस्तमाज कर सकते हो डूगल फैन मिल जाते हैं एंटी डिस्प्ले भी बहुत अगडिया है जो कि आपको 120 रिफ्रेश एड के साथ देखने को मिलती है अभी बात करते हैं असूस रॉक से ट्रिक्स की अगर मैं इस लैप्टाप की बात करूं इसका जो स्टाली से डिजान तो मिली जाता है उसके साथ सज्टे स्पैसिफिकेशन के कॉर्डिंग पूरा लूटिड है आपको 16 GB RAM मिल जागी i7 देखने को मिल जागा 4 GB ग्राफिक कार्ड मिल जागा उ यह डिस्प्ले की बातों को 15 पर 16 फ्लस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाथी जो की आई पैस लावल डिस्प्ले जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आते आप और सासर की बात करूं आपको i5 जा i7 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ storage की बातों को 16 GB RAM मिल जाथी प्लस आपको 5 GB SSD देख आप जाता है एंड जो मैंने आपको वेर्ड बताया वह एक लाग के बज़र तक जा सकता है ठीक है उससे एक लाग से कम ही मिल जागा अपर नहीं जाने वाला तो स्पैसिकेशन के कॉर्णी देखा जै लैप्टप पूरा तगड़ा मिल जाथा ठीक है प्लस तालिस डिजान है आगे बात करता है सूस राग्ड़ा से जी फॉर्ड़िन की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 14 इंच फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाथी जो की आइपैस एंटी के लिए डिस्प्ले जो की 120 रिफ्रेश एड के साथ देखने को मिलते है पर सैसर की बात करूं आपको एमडी राजन फाफ देखने को मिलेगा 4600 एचस के साथ स्टोरेश की बात करूं को 8GB RAM मिल जाते एक्सपेंड़ आपका सकतो 32GB तक प्लस आपको वान टीवी SSD देखने को मिलेगी ग्राफिक आड की बात को आपको RTX भी मिल जागा DTX भी मिल जागा 4GB की आर जाने जा सकते हो उप्रेशन की बातों को विंडो टैम मिल जाते हैं बैंटरी लाफ की बात करो आपको टैन आवस का बैंटरी लाफ पर वाइड करा देता है प्राइस की बातों को 90,000 के बटर में असूस रॉक्स जी फॉरिंग देखने को मिल जाएगा तो यहार में आपको दोनों ही लैप्टॉप के बता दिया है अभी बात करते हैं इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए तो यहार सबसे पहले मैं आपको बता दो सूस रॉक्स जी फॉरिंग का डिजाइन का ज्याइन का ज्यादा अच्छे है ऐस कंपैरिजन किया जाए असूस रॉक से ट्रिक्स के साथ यह ज्यादा तकड़े आपको देखने का मिल जाते कम प्राइज में अच्छे फिच्छर्स पर वाइर करते तो आपने देखना अगर आपको स्टालिश डिजाइन चाहिए अगर आपको स्पैसिफिकेशन लोटेर चाहिए तो भाई असूस रॉक से ट्रिक्स आपके लिए डील हो सकता अभी बात करते हैं कि यह लिए लिए बने की लोगों में घंक हावWow यूज करना आपके लिए लेपटाप बने दोनों लेपटाप बहुत तगड़े हैं अगे बात करते हैं अगर आपका बज़िए वान लाक फॉरी थाउसन फोड़ी थाउसन हो जाता है इस प्राइज में यार मैंने रखें दो लैपटाप यह दोनों लैक्टप अगर आप ने इस त्री सिक्स जीरो की दोनों लैपटाप बहुत तगड़ें इंटरनेशनल क्रीटर्स हो गएं डिवैपर्स हो गए जा कोई भी बंदा हो गया वह बहुत लैक्टप यह दोनों लाइक करते हैं इनकी डिजाइन इनकी बिल्ड कॉलिटी प्लस इनकी जो स्पैसिफिकेशन आपको बहुत तगड़े देखने को मिल जाते हैं बात कर लेते हैं दोनों के में स्पैसिफिकेशन की मैं डीप ली आपको बता देता हूं तो यहर माइक्रोसाफ सर्फेस थ्री की बात करूं तो पहले डिस्प्ले की बातों को थरीन इंच भी मिल जाएगी आपको फिफ्ट अगर आपने वांट टीवी तक जाना है आप उसकी और भी जाजब तो ग्राफिक कार्ट की बात करूं आपको इंटल एडिस प्लस भी देखनी को मिल जागा वां सिक्स फाइजरो टी आई भी देखनी को मिल जाएगा तो अब देख लेना जो भी आपको ग्राफिक कार चाह जाता है इसका बजट रेंज या दो लाग के बजट से भी अपर चला जाता है तो अब भी बात करते है एच्पी स्पेक्टर एक्ट्री सिक्स जिरो की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको फिफ्टीं पांट सिक्स इंच फोर के टच स्क्रीन मिल जादी जो की एचपी पैन के साथ आते है और सासर की बात अब को आई 7th generation के साथ मिलता है स्थ प्रीज की बात करूं आपको 16GB मिल जाते है प्लस्घिन को प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ मैंने आपको पहले रिपीड कर दिया कि नाइटी थादू से स्टार्ट हो जाता है एंड इसका बजड यार दो लाख पिचास हजार के बजड तक भी चला जाता है तो स्पैसिफिकेशन इंक्रीज इस दिग्रीज होते जाएंगे जितना पर यह को रोगे उसके अकॉर्डिंग आपको स्पैसिफिकेशन देखनी को मिल जाएंगे तो यहार में स्पैसिफिकेशन अभी मैंने आपको इन दोनों लैप्टॉप के भी बता लिए तो भी अगर आपने ऐसा ड्वेलपर काम करना है प्रोग्रामिंग करने या कोडिंग करने उसके बाद भी अगर आपने फोटो एटिंग करने है वीडियो एटिंग करने है जो कोई भी हैवी सौफ्वटर यूज़ करना है यह दोनों लैट्व भी आपके लिए पॉफैक्ट डिवी रम के अगते आप उसकी और चल जाने ज आपको सीधा बोलना चाहता हूं आपके लिए perfect deal हो जकती है apple macbook 13 या apple macbook pro तो या as a developer के लिए as a creator के लिए as a creator के लिए as a developer के लिए अगर आपने programming करने है animation करने है coding करने है 3d animation करने है cartoon टॉ करते है आर्टीटेक्टर की study कर रहे है इसी चीज़े के लिए apple macbook बनी है बस मैं आपको यह कहना जाता हूं आपने 16 GB RAM के और जाना आपने 8 GB RAM के और नहीं जाना आपके पैसे वारा खराब नहीं होने वाले इस price range में बहुत laptop आते हैं लेकिन मैंने आपको वही बताया जो आपकी category लिए बहुत ज्यादा अप्रेजर ड्वाल्पर काम करना जाते हो प्लस भी अगर आपने programming करने है coding करने है आपके लिए यह laptop perfect deal हो सकते है आपका जो काम है वो smoothly होगा normally कर सकोंगे आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है घतम अगर आपको मेरी बेच्ची लगी यार वीडियो को like कर दोना comment कर दोना share कर दोना दोस्तों के भी दोस्तों को पेत दना उनको भी कहतना की चान को करते subscribe वीडियो को गरते लाइक और इस्ताग्राम पे गले फॉलो लिंक अब गरा यह आपको डिस्क्रिप्चिप्चिन बॉक्स में देखने को मिल जगा सोच चालवाना भी मिलते नेक्स वीडियो में वीडियो को साथ थेंक्यों क्या कि वीडियों देखने हैं भी मिलते एखने हैं